Hello friends, as you know I am Sandeep Singh, welcome to make my exam again. Previous lectures में हम लोगों ने coding decoding के टॉपिक को डिस्कस किया था, जिसका हम लोगों ने उसका एक पार्ट डिस्कस किया था, जिसको हम लोग कहते हैं नंबर coding. वो होपफुली बहुत फ्रूटफुल हो रहा होगा आपके लिए, और आज हम लोग उसी का ही एक पार्ट और डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसको हम कहते हैं अल्फ़ाबेट coding या फिर Letter Coding. तो ये अल्फ़ाबेट coding या Letter Coding क्या है? जैसे नंबर coding में क्या था कि वर्ड्स को नंबर में ही कन्वर्ट करना नंबर coding कहलाता था, उसी तरीके से वर्ड्स को वर्ड्स में ही कन्वर्ट करना Letter Coding कहलाता है। ठीक है, तो Letter Coding के कई सारे कंसेप्ट्स होते हैं जिनके बिहाफ पे अगर आप क्वेश्चन को देखें तो वो भी क्वेश्चन आपका हार्डली 20 टू 25 सेकंड्स में सॉल्व हो सकता है। तो कैटेगरीज कौन-कौन सी हैं जिसके बिहाफ पे आप क्वेश्चन को देख के जल्दी सॉल्व कर सकते हैं, तो उसके लिए आइए जरा डिस्कस करते हैं इसके कुछ क्वेश्चंस को, जिससे आपको इसका फंडा पता चलेगा। जैसे एक क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे आ रहा है कि वहाँ पे लिखा गया है in a particular code language Portuguese is coded as E S E G U T R O P. In the same pattern, what would be the code for the word Malayalam? तो यहाँ पे जो आपके पास एक वर्ड दिया गया है पोर्टुगीज, पोर्टुगीज का कोड क्या लिखा हुआ है? E S E G U T R O P. ठीक है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले पोर्टुगीज का जो कोड ये बना हुआ है E S E G U T R O P, उसका पहले आपको पैटर्न फाइंड आउट करना है। ये पैटर्न कैसे फाइंड आउट होगा, आइए जा चेक करते हैं। जिसको हम बोलते हैं इस मेथड को शिफ्टिंग का मेथड। शिफ्टिंग का मेथड क्या होता है कि इसमें जो वर्ड आपको दिए गए हैं उस वर्ड्स के लेटर्स को ही आगे पीछे शिफ्ट करके उसका कोड बना दिया गया। कैसे, जा चेक करते हैं कि पोर्टुगीज का जो कोड दिया गया है उसका कोड क्या लिखा गया है, E S E G U T R O P. तो आप देख के कहेंगे कि सर पोर्टुगीज का जो आपने कोड बोला है या जो आपने कोड बनाया है, इसके कोड को आपने बनाने के लिए सारे के सारे लेटर्स को क्या किया है, रिवर्स ऑर्डर से लिख दिया है। तो आपके पास अगला वर्ड क्या दिया गया था, मलयालम, है ना। तो मलयालम अगर वर्ड का आपको कोड फाइंड आउट करना है तो इसका कोड बनाने के लिए आपको क्या करना है, इसको भी रिवर्स ऑर्डर में लिख देना है। तो चलिए इसको भी रिवर्स ऑर्डर में लिख देते हैं। तो आपके पास कोड क्या बनेगा इसका, फिर से आप कहेंगे सर मलयालम का जो कोड होगा उसको अगर आप रिवर्स ऑर्डर में ही लिखेंगे तो फिर से वर्ड आपको मलयालम ही मिल जाएगा। फंडा क्लियर हुआ। चलिए इसी पैटर्न का एक क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं जो स्क्रीन पे आपके सामने लिखा हुआ है। आइए जा चेक करते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या था, सेकंड क्वेश्चन ये बोला गया है कि in a particular code language establish स्टैब्लिश को कोड क्या दिया गया है? A T S L I B E S I. तो अगर आप इसको ज़रा चेक करें, सबसे पहले देखिए हमें कोड निकालना है चिल्ड्रंस का, बट चिल्ड्रंस का कोड तो हम तब निकाल पाएंगे जब हम पर्टिकुलरली स्टैब्लिश का कोड बना पाएंगे कि ये कैसे बना। तो जैसे पिछली बार क्वेश्चन में क्या था कि सारे के सारे वर्ड्स के लेटर क्या किया था, रिवर्स ऑर्डर में लिख दिया गया था। क्या इस बार सभी को रिवर्स किया गया? तो आप इसको चेक करेंगे तो आप देखेंगे क्या कि सर सभी को तो रिवर्स नहीं किया गया, इनको तीन तीन के पेयर में डिवाइड कर दिया गया और तीन तीन के पेयर में डिवाइड करने के बाद इनको रिवर्स ऑर्डर में लिख दिया। कैसे? एस टी ए को रिवर्स करिए A T S, B I L को रिवर्स करिए एल आई बी, और I S E को रिवर्स करिए ई एस आई। कितना आसान है आपके लिए अगले वर्ड का कोड निकालना। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड क्या था? चिल्ड्रंस। आपको चिल्ड्रंस का कोड निकालना है तो क्या करेंगे, तीन तीन का आपने भी इसको पेयर बनाया और पेयर बना के इसको रिवर्स किया, I H C R D L S N E. बोलिए फंडा क्लियर हुआ? तो शिफ्टिंग के क्वेश्चन को सॉल्व करने का फंडा क्या है कि इसमें जो वर्ड्स आपको दिए जाते हैं उस वर्ड्स के लेटर्स को आगे पीछे शिफ्ट करके उसका कोड बना दिया जाता है। ये हो सकता है कि सारे के सारे लेटर्स को रिवर्स कर दें, या दो दो का पेयर बना के रिवर्स कर दें, या तीन तीन का पेयर बना के रिवर्स कर दें। इस तरीके से आप शिफ्टिंग वाले क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, जो कि Letter Coding का एक पार्ट होता है। ठीक है, आइए जब तीसरा क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या दिया गया है? तीसरे क्वेश्चन में आपको दिया गया कि in a particular code language cupboard is coded as, cupboard को कोड दिया गया है C X P B double X R D. ठीक है, आपको किसका कोड फाइंड आउट करना है? आपको कोड फाइंड आउट करना था अमेजमेंट का। अब अमेजमेंट का अगर आप कोड तो तब बता पाएंगे जब पर्टिकुलरली आपको कबर्ड का कोड पता चलेगा कि C X P B double X R D आया कैसे। तो आप इसमें अगर चेक करेंगे शिफ्टिंग की टेक्निक अगर आप इसमें यूज करें जो अभी हम लोगों ने पहले डिस्कस किया था, तो आप देखेंगे कि यार सी तो अपनी जगह फिक्स है, बट you की जगह पे एक नया लेटर आ गया। और जैसे ही आपने देखा कि कुछ कुछ लेटर्स जब कुछ नए लेटर आ गए तो यहीं से ही आपकी टेक्निक शुरू हो जाएगी किसकी, रिप्लेसमेंट की। ये रिप्लेसमेंट की टेक्निक क्या होती है? रिप्लेसमेंट की टेक्निक आपकी होती है कि इसमें कुछ लेटर्स को तो अपनी जगह पर फिक्स कर दिया जाता है, बट कुछ क्वेश्चन में कुछ लेटर्स के लिए वो कुछ नए नए लेटर्स को यूज़ कर लेते हैं। ठीक है, तो चलिए जरा देखते हैं। देखिए सी को अपनी जगह फिक्स कर दिया गया, पी को अपनी जगह फिक्स कर दिया गया, बी को अपनी जगह फिक्स कर दिया गया, उसके साथ साथ आर और डी को भी अपनी जगह पे फिक्स कर दिया गया। इन्होंने चेंज कर दिया किसमें, इन्होंने यू की जगह पे क्या लिख दिया, एक्स, ओ की जगह पे क्या लिख दिया? एक्स, और फिर से ए की जगह पे क्या लिख दिया? एक्स। कुछ फंडा क्लियर हुआ? फंडा क्लियर हो चुका है क्या कि सर जो वॉवेल्स हैं, वॉवेल्स को किससे रिप्लेस कर दिया? एक्स से, और जो कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट अभी भी अपनी जगह बिल्कुल वैसे के वैसे रखे हुए हैं। अब बताइए कितना आसान होगा आपके लिए अमेजमेंट वर्ड का कोड निकालना। चलिए जा चेक करते हैं। ये वॉवेल, ये वॉवेल, ये वॉवेल, ये वॉवेल। तो चलिए ए की जगह पे क्या लिख दिया? एक्स, यहाँ भी लिख दिया एक्स, यहाँ भी लिख दिया एक्स, यहाँ भी लिख दिया एक्स। बाकी जो कॉन्सोनेंट है वो सारे के सारे बिल्कुल वैसे लिख दिए जाएं। चलिए चेक करते हैं। आंसर आपके सामने लिखा हुआ है X M X Z X M X N T. ठीक है, रिप्लेसमेंट की टेक्निक का पहला क्वेश्चन आपके सामने। इसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? इसको आइडेंटिफाई करने का तरीका क्या है कि जो वर्ड्स आपको दिए जाएं पर्टिकुलरली, उसका जो आप कोड बनाएंगे उसके कोड को बनाने के लिए कुछ लेटर्स तो बिल्कुल वैसे ही आपके लिखे जाते हैं, कुछ कुछ लेटर्स जगह पे कुछ नए नए वर्ड लेटर्स भी आते हैं। ठीक है, तो कैसे लेटर्स आएंगे? तो उन्होंने टेक्निक देखी कि जो वॉवेल्स हैं वॉवेल्स को उन्होंने रिप्लेस कर दिया एक्स से, और जो कॉन्सोनेंट हैं वो अभी भी अपनी जगह बिल्कुल वैसे के वैसे रखे हुए हैं। चलिए इसी टेक्निक का अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है एक्टर का कोड दिया गया E C T U R. ठीक है, और आपको किसका कोड फाइंड आउट करना है? आपको कोड फाइंड आउट करना है ओपेरा का। चेक कीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन यही है। अब देखिए, अब यहां पे हमने क्या चेक किया, यहां पे हमने देखा कि सर सी को तो अपनी जगह फिक्स कर दिया, टी को अपनी जगह फिक्स कर दिया और आर को भी अपनी जगह फिक्स कर दिया। इन्होंने इस बार क्या किया, ए की जगह पे क्या एक्स लिखा है क्या? नहीं, ए की जगह पे ई लिख दिया और ओ की जगह पे क्या लिखा हुआ है? यू। कुछ कंसेप्ट क्लियर हुआ? आप कहेंगे सर इस बार वॉवेल्स को एक्स नहीं लिखा गया, वॉवेल्स को वॉवेल ही लिख दिया गया, और वो can change कैसे हुए? तो आप कहेंगे सर जो वॉवेल्स हैं उनको रिप्लेस कर दिया गया किससे? उसको रिप्लेस कर दिया गया नेक्स्ट वॉवेल से, और अभी भी जो कॉन्सोनेंट है वो अपनी जगह बिल्कुल वैसे के वैसे ही रखे हुए हैं। चेक करिए क्या यही फंडा है क्या? देखिए ए का नेक्स्ट वॉवेल क्या है? ई। इसके लिए आप यहाँ पे वॉवेल्स भी दिख सकते हैं। चेक कीजिए, ए की जगह पे क्या लिख दिया? ई, नेक्स्ट वॉवेल। ओ की जगह पे क्या लिख दिया? You, next vowel. इसका मतलब कि बाकी भी सबके साथ बिल्कुल सेम फंडा होगा। बोलिए, आई चेक किया जाए ओपेरा का? आई चेक करते हैं। ये वॉवेल, ये वॉवेल, ये वॉवेल, ओ का नेक्स्ट वॉवेल you, ई का नेक्स्ट वॉवेल आई और ए का नेक्स्ट वॉवेल ई। और अभी भी जो कॉन्सोनेंट्स हैं वो अभी बिल्कुल वैसे वैसे अपनी जगह पे लिखे जाएंगे। आई जा चेक कर लेते हैं और आपका आंसर आ जाएगा U P I R E.
फंडा क्लियर हुआ? अभी कोई डाउट है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या लिखा हुआ है कि वहां पे शुभम का कोड लिखा गया H F Y S Z N. Check कीजिए, शुभम का कोड लिखा गया H F Y S Z N और आपको किसका कोड फाइंड आउट करना है? आपको कोड फाइंड आउट करना है गौरव का। अब देखिए, अब ऐसी वैरायटी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप देख रहे हैं कि सारे के सारे लेटर्स अलग अलग हो गए, सारे के सारे डिफरेंट लेटर्स आ गए। वर्ड में जो भी लेटर्स दिए गए थे और जो उसका कोड बनाया गया उसके सारे लेटर अगर डिफरेंट हो जाएं तो इसमें पहला टेक्निक काम करेगा। क्या हो सकता है कि इनके अपोजिट लेटर्स को वहां पे लिख दिया गया है। ऑपोजिट लेटर्स क्या थे वो आपको इसके प्रीवियस वाले लेक्चर से मिल जाएगा नंबर coding वाले सेक्शन में। तो हम लोग यहाँ पे क्या फंडा देखेंगे कि ये सारे के सारे क्या हैं, ये सारे के सारे ऑपोजिट लेटर्स हैं। ठीक है, कैसे जा चेक करते हैं। एस का अपोजिट एच, यू का अपोजिट एफ, बी का अपोजिट वाई, एच का अपोजिट एस, ए का अपोजिट जेड और एम का अपोजिट एन। ऑपोजिट लेटर्स क्या होते हैं? ऑपोजिट लेटर का फंडा ये है कि अगर आप बात करें A to Z English alphabet की तो ए स्टार्टिंग का फर्स्ट लेटर होता है और जेड लास्ट का फर्स्ट लेटर होता है, दोनों आपस में अपोजिट्स हैं। उसी तरीके से बी स्टार्टिंग से दूसरा लेटर होता है और वाई लास्ट से दूसरा लेटर होता है, दोनों अभी भी आपस में अपोजिट्स हैं। तो ये ऑपोजिट का सेक्शन कहलाता है, जिसको हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में पहले ही देख चुके हैं उसको। ठीक है, तो आइए जरा देखते हैं अब हमें किसका कोड निकालना है, गौरव का। चेक करते हैं, जी का ऑपोजिट बोलिए टी, ए का ऑपोजिट जेड, यू का ऑपोजिट एफ, आर का ऑपोजिट आई, ए का ऑपोजिट जेड और वी का opposite E. Here is your answer और आपका आंसर होगा T Z F I Z E. कहानी समझ में आ गई? चलिए इसी का क्वेश्चन और देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, जा चेक करें तो वहां पे क्या लिखा हुआ है। In a particular code language Sandeep is coded as K double V W M Z H. Check करें, संदीप का जो कोड लिखा हुआ है that would be K double V W M Z H. और आपको कोड किसका फाइंड आउट करना है? हमें आशीष वर्ड का कोड फाइंड आउट करना है। तो इसका कोड तो हम तब फाइंड आउट कर पाएंगे जब हमें ये पता चलेगा कि संदीप का जो कोड बना हुआ है K double V W M Z H वो कौन से प्रोसेस से बना हुआ है। ठीक है, तो यहाँ भी अपोजिट का ही फंडा है, लेकिन आप देखेंगे तो एस का अपोजिट क्या था, एच, वो फर्स्ट लेटर का कोड फर्स्ट प्लेस पे नहीं लिखा हुआ है, इसका कोड कहाँ लिखा हुआ है, लास्ट प्लेस पे। तो इसको हम बोलते हैं रिवर्स साइड से coding करना है। अभी तक क्या देखा था, फर्स्ट वाले का कोड फर्स्ट पे, सेकंड वाले का कोड सेकंड पे, बट राइट now last वाले का कोड फर्स्ट पे, सेकंड लास्ट का सेकंड पे, थर्ड लास्ट का थर्ड पे। चेक करें, पी का ऑपोजिट के, ई का ऑपोजिट वी, ई का ऑपोजिट वी, डी का ऑपोजिट डब्ल्यू, एन का ऑपोजिट एम, ए का ऑपोजिट जेड और एस का ऑपोजिट एच। फंडा क्लियर? अगला क्वेश्चन बन जाएगा। चेक करते हैं आशीष का। आइए, एच का ऑपोजिट रिवर्स साइड से एस, एस का ऑपोजिट एच, आई का ऑपोजिट आर, एच का ऑपोजिट एस, एस का ऑपोजिट एच और ए का ऑपोजिट जेड। आपका आंसर हो गया S H R S H Z. यहाँ तक कोई डाउट? चलिए, तो इसको हम बोलते हैं ऑपोजिट के थ्रू क्वेश्चन को सॉल्व करना। तो अगर आपको ऑपोजिट लेटर्स याद होंगे तो ये क्वेश्चन 25 सेकंड्स भी नहीं, सिर्फ और सिर्फ 5 सेकंड्स के अंदर आपका सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, आइए जरा बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है? नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि in a particular code language quest is coded as N X B V Q. ठीक है, और हमें किसका कोड फाइंड आउट करना है? हमें फाइंड आउट करना है रिप्लाई वर्ड का कोड क्या होगा। ठीक है, आइए जरा चेक करते हैं। क्वेस्ट का कोड दिया गया है N X B V Q. ठीक है, और आपको फाइंड आउट करना है रिप्लाई वर्ड का कोड क्या होगा। अब जरा देखिए ध्यान से कि यहाँ पे क्वेस्ट का कोड क्या लिखा हुआ है, N X B V Q. इसके प्रीवियस वाले क्वेश्चन में आपने देखा था कि हमने इसके ऑपोजिट लेटर्स को उठा के वहां पे लिख दिया था। ठीक है, बट यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि क्यू का अपोजिट होता है जे, जो कि यहाँ पे ना तो फॉरवर्ड में लिखा हुआ है ना तो रिवर्स में लिखा हुआ है। तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं रैंकिंग के थ्रू। हमें क्या करना है, इंग्लिश अल्फ़ाबेट की रैंकिंग को लिखना है और उसके बिहाफ में डिफरेंस देखते हुए प्लस या माइनस करते हुए हम क्वेश्चन को आगे सॉल्व कर लेंगे। कैसे, आइए जरा चेक करें। क्यू की रैंकिंग आपको याद करवाया गया था 17, यू की रैंकिंग 21, ई की 5, एस की 19 और टी की 20। उसी तरीके से एन की रैंकिंग 14, एक्स की 24, 2, 22 एंड 17। 5 लेटर यहाँ भी है और 5 लेटर यहाँ भी है। ठीक है, आइए जा चेक करते हैं क्या हुआ। 17 टू 14 प्लस 3 या माइनस 3, आप कहेंगे माइनस 3। 21 टू 24 प्लस 3, एक बार माइनस थ्री और एक बार प्लस थ्री, इसका मतलब नेक्स्ट टाइम माइनस थ्री जरूर होगा। 5 to 2 again minus three, next 19 to 22 plus three, and finally twenty to seventeen minus three. फंडा काम किया, एक बार माइनस थ्री, एक बार प्लस थ्री, एक बार माइनस थ्री, एक बार प्लस थ्री, एक बार माइनस थ्री। तुरंत हम क्या करेंगे, तुरंत हमने इनकी रैंकिंग लिखी, आर एटीन पे है, ई फाइव पे है, पी सिक्सटीन पे है, एल ट्वेल्व पे है और वाई ट्वेंटी फाइव पे है। पहले क्या शुरू किया था, प्लस थ्री या पहले माइनस थ्री? तो आप कहेंगे सर पहले माइनस थ्री था उसके बाद प्लस थ्री था। चलिए चेक करते हैं, eighteen minus three fifteen, fifteen पे क्या आता है O, again five plus three eight, eight पे क्या आता है H, again sixteen minus three thirteen, thirteen पे क्या आता है M, again plus three twelve plus three fifteen, fifteen पे क्या आता है ओ, और फाइनली माइनस थ्री फिर twenty five minus three twenty two, उस पर क्या मिलेगा आपको वी, और आपका आंसर हो जाएगा ओ एच एम ओ वी। कहानी को समझ में आ गई? एक क्वेश्चन और देखें, आइए एक क्वेश्चन और देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने बोर्ड पे लिखा हुआ है, in a particular code language monkey is coded as X D J M N L, है ना। और आपको किसका कोड फाइंड आउट करना है? आपको कोड फाइंड आउट करना है टाइगर का, ठीक है। हमने फिर से देखा तो सारे सारे लेटर्स क्या हैं, डिफरेंट हैं। हमने पहले चेक किया ऑपोजिट, तो हमने देखा एम का ऑपोजिट एन यहाँ भी नहीं था ना तो उधर था। इसका मतलब क्या कि क्वेश्चन को रैंक के थ्रू सॉल्व करना है, ठीक है। आइए रैंकिंग देखते हैं, thirteen, fifteen, fourteen, eleven, five and twenty five. Here twenty four, four, ten, thirteen, fourteen and twelve. तो आप जब चेक करेंगे तो इस बार आपने क्या देखा, थर्टीन से ट्वेंटी फोर आने के लिए हमने क्या किया, प्लस इलेवन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिफ्टीन टू फोर आने के लिए क्या किया, माइनस इलेवन। आगे बढ़ते हैं, फोर्टीन से टेन आने के लिए क्या कर दिया, माइनस फोर। कुछ पैटर्न में आपको चेंज दिख रहा है, पहले प्लस इलेवन था, फिर माइनस इलेवन था, अगेन या तो प्लस इलेवन होना चाहिए था, लेकिन चलिए कोई इशू नहीं है। एक काम और करते हैं, एक स्टेप और आगे चेक करते हैं। इलेवन से थर्टीन आने के लिए क्या किया, प्लस टू। क्या इससे आपको कोई पैटर्न दिख रहा है? जैसे पिछली बार क्वेश्चन में क्या था, एक बार माइनस थ्री था, एक बार प्लस थ्री था, एक बार माइनस थ्री, एक बार प्लस थ्री, बट यहाँ पे plus eleven, minus eleven, minus four, plus two, कोई पैटर्न है? तो आप कहें सर कोई पैटर्न इसमें नहीं दिख रहा है, इसका मतलब मे बी इसको रिवर साइड से कोड कर दिया गया। आइए जा चेक करते हैं रिवर साइड से, twenty five to twenty four minus one, again five to four again minus one. एक बार और चेक करिए भाई, अगेन माइनस वन, मिल गया फंडा। देखिए सारे के सारे बिल्कुल सेम पैटर्न पे हैं। कितना आसान होगा आपके लिए अगर आपको टाइगर की रैंकिंग याद है, टी ट्वेंटी पे, I nine पे, जी सेवन पे, ई फाइव पे और आर एटीन पे। रिवर्स साइड से किया जाए, चलिए माइनस वन किया, सेवनटीन, सेवनटीन पे क्या आता है? Q, again minus one, four पे क्या आता है? D, again minus one, six पे क्या आता है? F, again minus one, eight पे क्या आता है? एच, और अगेन माइनस वन, नाइनटीन पे क्या आता है? एस। आपका आंसर आ गया Q D F H S. Ranking का फंडा क्लियर हुआ कि जब वर्ड में लेटर्स आपके जो दिए गए हैं और जो उनका कोड दिया गया है अगर वो सारे डिफरेंट हो जाएं तो हमें क्या करना है, हमें उनकी रैंकिंग लिख देनी है उसके नीचे, और उसके बिहाफ पे या तो फॉरवर्ड और या तो रिवर्स डायरेक्शन से चेक करते हुए हमें उसका पहले पैटर्न फाइंड आउट करना है। और एक बार अगर आपके सामने पैटर्न आ गया तो क्वेश्चन में दूसरा वर्ड चाहे कुछ भी हो आप उसका आंसर ईजिली ट्रेस कर सकते हैं। ठीक है, moving on the next question. अगला क्वेश्चन हमारे सामने दिया हुआ है, देखें क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन लिखा हुआ है कि in a particular code language sugar is coded as F K P L T. ठीक है, और आपको फाइंड आउट करना है गुरुज का कोड क्या होगा। ठीक है, अब देखिए ये कैटेगरी बहुत आसान होती है पूरे coding decoding के टॉपिक में ही, कि इसमें जो वर्ड आपको पूछा गया, जिस वर्ड का कोड आपसे पूछा गया है, इसके सारे के सारे लेटर्स ऊपर दिए गए वर्ड में पहले ही इन्वॉल्व हो चुके होते हैं। गुरुज में कौन कौन लेटर आते हैं? जी you are U S. क्या चेक करिए कि जी you are U S ऊपर दिए गए वर्ड में कहीं आ तो नहीं रहा सारे के सारे लेटर्स। अगर सारे लेटर्स आ रहे होंगे तो इससे आसान कोई क्वेश्चन नहीं। चेक करिए जी you are U S, अगर सारे लेटर्स वही आ रहे हैं जो कि ऊपर दिए गए वर्ड में है, तो जिस प्लेस पे जिसके लिए जो कोड दिया गया है बिल्कुल एज it is आपको वैसे का वैसे उठा के लिख देना है। ठीक है, कैसे, आइए जा चेक करते हैं। जी के लिए क्या दिया हुआ है? पी। जी के लिए हमने क्या लिख दिया? पी। यू के लिए क्या लिखा हुआ है? के। हमने यहाँ पे क्या लिख दिया? के। फिर चेक करिए आर के लिए क्या दिया हुआ है? टी। आर के लिए हमने लिख दिया टी। फिर चेक करिए यू के लिए क्या दिया हुआ था? के। हमने यहाँ लिख दिया के। फिर चेक करिए एस के लिए क्या दिया हुआ है? एफ। तो आप कहेंगे सर गुरुज का जो कोड है वो है P K T K F. फंडा क्लियर हुआ? बोलिए। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं फॉर्मेशन के थ्रू क्वेश्चन को सॉल्व करना। ठीक है, फॉर्मेशन टेक्निक क्या है कि इसमें जो वर्ड का कोड जिसका आपसे पूछा जाता है उसके सारे के सारे लेटर्स ऊपर दिए गए वर्ड में पहले ही इन्वॉल्व हो चुके होते हैं, और अगर ऐसा है तो इसका मतलब क्या, इससे आसान कोई क्वेश्चन नहीं, जिसके लिए जिस प्लेस पे जो कोड दिया गया है बिल्कुल एज it is उठा के आपको वैसे का वैसे लिख देना है। एक क्वेश्चन और देखें, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे आपके सामने है, तो उसमें क्या लिखा हुआ है कि एक वर्ड है आपके पास रोज, रोज का कोड दिया गया है एफ एच बी ए, है ना। अगला वर्ड इसमें दिया हुआ है, दो वर्ड यहाँ पे दिए गए हैं आपको, चेयर, चेयर का कोड दिया गया है जी सी डी ई एफ, है ना। आपको किसका कोड फाइंड आउट करना है, देखिए हमें फाइंड आउट करना है सर्च वर्ड का कोड क्या होगा। तो आपको क्या करना है, फिर से वही टेक्निक यूज करनी है, चेक करना है क्या, क्या सर्च के सारे लेटर्स ऊपर दिए गए दोनों वर्ड्स में अपीयर हो रहे हैं क्या। चेक करिए, किसी एक वर्ड में तो अपीयर नहीं हो रहा, लेकिन यहाँ पर तो अगर दो सीक्वेंस दिया गया तो कोई इशू नहीं है, आपको सर्च के सारे सारे लेटर ऊपर दिए गए वर्ड में मिलने चाहिए, बस हो गया। आइए चेक करें, search S E A R C H, सारे लेटर्स मिल रहे हैं, बिल्कुल वैसे उठा के कोड लिख दें, लिख दीजिए। एस के लिए क्या दिया हुआ है बी, ई के लिए क्या दिया हुआ है ए, आर के लिए क्या दिया हुआ है एफ, सॉरी ए के लिए, ई के लिए क्या दिया हुआ था ए, फिर उसके बाद ए के लिए क्या दिया हुआ है आपके पास डी, फिर उसका आर के लिए क्या दिया हुआ है आपके पास एफ, और सी के लिए क्या दिया हुआ है जी, फिर उसका एच के लिए क्या दिया हुआ था सी। हियर इज एन आंसर, आपका आंसर होगा B A D F G C. हमेशा एक चीज़ ध्यान रखना है कि अगर दिए गए वर्ड के सारे के सारे लेटर्स ऊपर दिए गए वर्ड में अपीयर हो रहे होंगे तो जिसके लिए जिस प्लेस पे जो कोड आपको लिखना है बिल्कुल एज इट इज आपको वैसे का वैसे उठा के लिख देना है। ठीक है, अगर ये टेक्निक फॉलो करना है। चलिए अब इसके भी पे आप देखते हैं अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या लिखा हुआ है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, गार्डन का कोड दिया हुआ है एच वी एस, ठीक है, और आपको फाइंड आउट करना है किसका कोड, फ्लावर का।
अब यहाँ पहली बार आपने देखा कि यहाँ पे कुछ कहानी चेंज हो गई। कहानी क्या चेंज हुई? वर्ड में कितने लेटर थे? सिक्स। और इसका कोड कितने का है? सिक्स लेटर का या फिर उससे कम हो गया है? तो आप देखेंगे तो आप कहेंगे सर उससे कम हो गया है। तो जब दिए गए वर्ड के में जितने लेटर्स हो उनसे कम पर्टिकुलर लेटर का उसका कोड हो, इसका मतलब इसमें कुछ और टेक्निक यूज़ करना है, लाइक मैथमेटिकल ऑपरेशन या फिर कुछ इस तरीके की टेक्निक। तो आप सिंपल से अगर एक बात सोचें कि यहाँ पे दिया गया सिक्स लेटर और कोड कितने का है? थ्री लेटर का। तुरंत आपके दिमाग में एक चीज़ घूमेगी क्या कि हो सकता है कि हर दो दो लेटर्स के लिए एक लेटर का कोड हो। सिक्स लेटर वर्ड में है और थ्री थ्री लेटर्स कोड में है। चलिए आइए चेक करते हैं कि अगर दो लेटर्स के लिए एक ही लेटर का कोड लिखा गया तो कैसे लिखा गया। तो सिंपली हमने क्या किया, हमने इनकी रैंकिंग को लिखना शुरू कर दिया, ठीक है। और जैसे ही आपने इनकी रैंकिंग को लिखा तो इससे अब कुछ चीज़ें ऑटोमेटिकली क्लियर हो गई। क्या कि अगर हर दो लेटर्स को एक ही लेटर का कोड लिखेंगे तो सेवन और वन को ऐसा क्या किया जाए कि एट आ जाए। आप क्या कहेंगे? ऐड कर देना है। लीजिए हमने ऐड कर, अगेन 18 और 4 22, 22 डिजिट का लेटर लिख दिया। लास्ट में देखा 14 प्लस 5 19 और 19 डिजिट पे जो भी लेटर्स आता है वही उसका कोड हो गया। अब बताइए कितना आसान है आपके लिए फ्लावर का कोड निकालना। आई चेक करते हैं, इन दोनों को हमने ऐड किया, कितना हुआ 18। 18 पे कौन सा लेटर आता है याद करिए, 18 पे आप कहेंगे सर आर आता है। उसी तरीके से अब यहाँ थोड़ा ध्यान देने वाली बात है भाई, 15 और 23 हमने इनको ऐड किया तो कितना आया 38। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन घूमना शुरू हो गया कि यार ए से लेकर जेड तक की बात करते हैं तो 26 पे आके कहानी खत्म हो जाती है, बट यहाँ पे नंबर कौन सा आ गया 38। तो 38 डिजिट पे कौन सा लेटर आएगा? तो इसको फाइंड आउट करने का कंसेप्ट क्या है कि 26 लेटर के बाद अगर आप बात करें 26 पे जेड आता है, 27 पे फिर से क्या मिलता है आपको, दोबारा से आई मिल जाता है ए, और 28 पे फिर से क्या मिलेगा आपको, बी मिल जाता है, 29 पे आपको फिर से क्या मिल जाता है, सी मिल जाता है। तो आपको फाइंड आउट करना है अगर कि 27 पे कौन सा लेटर होगा, तो इसको फाइंड आउट करने के लिए आप इसमें से 26 माइनस कर दें, और माइनस करने के बाद आपको क्या मिला 1। 1 पे कौन सा लेटर आता है ए, इसका मतलब 27 पे भी क्या होगा, ए ही होगा। एक और मान लीजिए से सपोज आपको 30 पे फाइंड आउट करना है कि 30 पे कौन सा लेटर होगा, माइनस कितना करना है 26, 26 माइनस किया, डिफरेंस कितना आया 4, 4 पे क्या आता है डी, इसका 30 पे भी क्या होगा डी। अब 38 पे फाइंड आउट हो जाएगा, आइए चेक करते हैं। 38 पे हमें निकालना है, 26 माइनस किया, डिफरेंस कितना है 12। आपको याद है 12 पे कौन सा लेटर था एल, इसका मतलब 38 पे भी क्या होगा एल ही होगा। आइए चेक करते हैं, 38 हमने क्या लिख दिया एल लिख दिया। नेक्स्ट देखें 5 प्लस एटीन कितना 23, और 23 पे लेटर कौन सा होता है डब्ल्यू। आपका आंसर आ चुका है आर एल डब्ल्यू।
ठीक है, फंडा क्लियर हुआ? चलिए, एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं टास्क के लिए, उसको आप सॉल्व करें और सॉल्व करने के बाद उसका जो आंसर है उसको कमेंट बॉक्स में पोस्ट करें और उससे रिलेटेड और भी अगर कोई क्वेरी हो आपकी तो उसको आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। ठीक है, आइए क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या है। मद्रास का कोड लिखा हुआ है A R S A R S. ठीक है, आपको कोड फाइंड आउट करना है आरकोनम का। ठीक है, मद्रास जो वर्ड है इसका कोड दिया हुआ है A R S A R S और इसका आपको कोड फाइंड आउट करना है आरकोनम वर्ड का। तो लीजिए इसके ऑप्शन मैं आपको दे दे रहा हूँ जिससे आपको थोड़ा सा आसानी हो जाए। R O double A K A M, R O double A K N M, R O A R O A K, M A K A A O R. ये चार आपके ऑप्शंस हैं। You will have to trace out the code forward Arakkonam. ठीक है, इतना फंडा क्लियर हुआ। Letter Coding में इसके बिहाफ पे सारे के सारे क्वेश्चन आपको सॉल्व हो जाएंगे from Delhi police to UPSC तक के सारे क्वेश्चन। अब इसके बिहाफ पे आपको प्रैक्टिस खूब करनी है। जैसे आप लोग नंबर coding में खूब अच्छे अच्छे क्वेश्चन सॉल्व किए थे, पोस्ट किए थे, उसी तरीके से आपको Letter Coding के भी सारे क्वेश्चन को सॉल्व करना है, इनके कमेंट को पोस्ट करना है और जो भी रिलेटेड क्वेरी आपकी अगर होती है तो उसको आप यूट्यूब पे पोस्ट करें, हम लोग उसका वेरी शॉर्टली हम लोग उसका आंसर देंगे। ठीक है।